तो वेलकम पे कई स्वाइट आप सोगों के एक को न्यू माइनक्राफ्ट की वीडियो में तो आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं ग्रेपर फार्म जिसके अंदर मिलने वाला हमें अनलिमिटेड गन पाउडर यह सब बनाने के लिए मैंने सारा आइटम कलेक्ट कर लिया है यहां पर हमें काफि सारे आइटम की जड़ुती जो कि मैंने आपकर कलेक्ट कर ली यह सारे आइटम की डीटियल आपको डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगी कि हमें क्या कुछ आइटम चाहिए इस फार्म को बनाने के लिए तो सबसे पहले यहां पर हम एक समुंदर के अंदर यहां पर कुई स्टैक यानि दो स्टैक का उपर की तरफ बिल्ड करने वाले हैं दो स्टैक उपर बनने वाला यह हमारा प्लैटफॉम तो यहां पर छड़ने के लिए मैंने इस टेर लगा रहा हूं है यापर यह हमारी इस्टेर यहां पर complete हो जोगी यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर मैंने कुछ टॉन का यूज किया है और कुछ ऐसे यहां पर आप देख सकते हैं पिल्कुल सेम इसी तरह का यहांपर प्लैटफूर्म बनाना ए , प्लैटफूर्म बनाने के बाद आपके दो ब्लोक करो ब्लोक कि यहांपर लगाने के बाद यह जो है , जो झाल बेपो यहां दो ही उत्हेक है , कितनी the block सायथ से 20 काओस ब्लोक है 20 याँ ब्लोक कि करीबन यह है शेख रहा है तो यह पर मैं देखता हूं कितने हीट हूने या ब्लोक होएं यह पर 1 और यह ब्लोक तो हो चुकि और के थी और दो ब्लोक मैंने ठा दिए है तो येपं यह दो ब्लोक सी यह इसके लिए मैं यह बुजा देता हूं यहाँ पर दिखने के लिए हमने लगा दिया आप ग्लास क्योंकि पूरा आइटम हमें दिखने चाहिए कैसे यह मसीन वर्क करती है मलग गरी पर कैसे महते हैं यहाँ चड़ने के लिए मैंने एक स्टोन लगाया है तो यहाँ पर मैंने गीलास से आपकी हाइट ठाहर ब्लोक्स के पड़े की साए से हाँ यह अगया जाती है आप लगाते हू और ऐसे आपके 21 ब्लोक के इफए के आइटरने वाली है तो मैं सबसे पहले तो इसे पूरी तरीके से फिल करता हông 21 ब्लोक तक है तो यह फिल करने के बाद आपको kaus तो यह 12 लोग आपको पर जाना है और ऐसा ही प्लेट्वर्म आपको इन चारो साइडों पर बनाना है यहां पर मैंने वीडियो थोड़ी स्लो मोशन पर रखिया कई जेगा पर जिससे आप समझ पाओ कि मैंने किस तरीके का इस्ट्रक्चर बनाया तो यहां पर हमने यह 12 लोग इसको हम कवर करते हैं और इसी तरीके से आपको यह चारो तरफ करना है चारो तरफ करने के बाद आपको एक नीचे ब्लोक लगाना है ब्लोक लगाने बाद आपको कुछ इस तरीके का कुछ बनाना है तो यहां पर यैसे आप यह बना लेते हो तो आपको इसके नीचे का ब् यसे हाई इसकी हाइट ओने वाली है यत तीन ब्लोक 5-3 front। हम Confer 10-6 थी हूं सबसे पह्ले देऊं मैं इसा क्वरड़ सब्सक्राइब में लिए 15 धर में यहां पर हम सबसे पछे में सब्सक्राइब होने देते हैं फिर आप बगल वाली वाल देख सकते हों ने जो बनाई थी वो तीन ब्लोक से इसको मिला कर गए तीन ब्लोक की हाइट पर यह हमारा उचा होने वाला है तो यह तो हमारे पहले दूर सी वाल कम्प्लीट हो चुपी है पहली वाल मैंने दिखाए नहीं जो तो यहां पर हमें तीन ब्लोक की हाइट रखते हुए इसे पूरी तरीके से कवर कर देना है तो यहां पर मैं इसे चारो तरफ से इसी तरीके के प्लैटफोर्म आपको बनाना है तो यहां पर मैं इसे पूरा करता हूं तो यह पूरा होने के बाद आपको यहां पर कुछ ते तो यहां पर आप देख सकते हैं यह सारा एरिया मैंने पूरी तरीके तक फिल करती है तो यहां पर हमें चरुवत होने वाले सीड़ियों के तो एक दो तीन चार्ट पाच तो यहां पर पाच की हाइट पर हमें इन सीड़ियों को लगाना है जो कि लुकिंग में काफी जाद अच्छी लगेंगी और इसी तरह हमें इसे चारो तरफ से फिल करना है तो मैं बताते हैं आपको यह सीड़िया बनाते टैम एक चीज का ध्यान रखना है कि यह आपको बिल्कुल भी स्टोन से नहीं बनाना है यह आपको स्मूथ स्टोन से बनाना है वरना यह वर्क नहीं करेगा मैंने पहले यह बनाया था फिर बाद मैंने दूसरी तरीके से इसे चल लूग गया था रोहात में यह काफी कम दे रहा था बाद में इसने काफी जादा गन पाव कि देख लेना यहां पर कोई जिगाय रहतो नहीं कि रहने बाद यहां पर आपको ट्रैप डॉर लगाने हैं यहां पर ट्रैप डॉर के आप काफी जादा ज़रत होगी तो यह तो हमारी एक उपर के वोल पर हो चुग है ट्रैप डॉर इसके अलाओ यहां पर हमें आरे यहां पर आप बैठ के लगा सकते हैं इस तरीके से ट्रैपडोर तो यहां पर आपको उपर के तरफ भी चारो मेज से चारो तरफ से फिल करना है ट्रैपडोर से और इन कोर्नर उपर भी दिवार उपर के लाश्ट पर भी आपको ट्रैपडोर लगा देना है और दिने बंद कर यहां पर यह सारा क्राम तो मैंने यहां पर कहती है इसके बाद यहां बात की जाए तो यहां पर हमें बनाने एक water source तो यहां पर आप 4 blocks की बीच में गयाफ लेकर यहां पर 2 water bucket से पानी के इंतिवाम कर सकते हो unlimited water का तो unlimited water लेके आपको यहाँ पर 5 blocks की आगे की तरफ लेते हुए 5 blocks लेने हैं उसके पीछी की तरफ यहाँ पर मैं पटक रहा हूं उस तरीके साब को पानी पटक देना है चारों तरफ जिससे यह पूरा उपर की तरफ से cover होने वाला है अभी हमारे नीचे का कुछ काम और भी बचा हुआ है उस काम को आप पहले भी कर सकते हैं या फिर बाद में भी मेरे ध्यान नहीं रहाता है इसलिए मैंने वह काम बाद में किया था तो यहाँ पर जैसा है कि मैं स्पॉन ना हो फिर भी मेरे में स्पाइडर मॉब्स हुए थे स्पॉन लेकिन उने मेरी उनकी कोई जादा बड़ी बात नहीं है तो यहाँ पर आपको दो दो ब्लोक्स की हाइट रखते हुए मतलब गैस देते हुए पूरे में यह स्लैप से फिल कर देने हैं यहाँ पर में कर रहे हो हाड मोड या किसी और मोड में तो यहाँ पर मैंने यह फिल कर दिया यह ऐसा ही हमें चारो तरफ फिल करना है अब देख सकते हो यह मेरा लास्ट होने वाला है तो यहाँ पर कुछ आगा और रह रही है हमारी किसे भी हम फिल करते हैं तो यह पीछे की तरफ का क टेर की जगह है, smooth stone का यूज करना है, आप यह नॉर्मल stone का यूज करोगे तो यह वर्क नहीं करेगा, तो यहाँ पर अभी वीडियो पार पूरी नहीं हुई है, तो यहाँ पर अभी हमें नीचे flame जलानी है, यह जलाने गपाद आपको यहाँ पर इसे दुपारा से cover कर देना है, तो यह बन चुका हमारा unlimited gunpowder farm, यहाँ पर आप देख सकते हैं, बाद में मेरा work कर रहा था यह, और इसमें हमें कुछ एक घंटे में 3-4 stack से भी ज़्यादा gunpowder मिल रहते हैं, तो इनसे मुझे बनाने था TNT, तो आपके वीडियो अठाने इस पहले मैं आपको बता देता सकते हो, यदि आप यहाँ पर में इस तरह stone के slabs और इनसे cover कहते हो, तो यहाँ पर इसके अंदर बिल्कुल हंदेरन नहीं होगा, जिससे mobs काफी जादर कम quantity में spawn होने वाले हैं, तो यहाँ पर आपको खासकर इसी चीज में ध्यान देना है, यहाँ पर आपको unlimited stone से जादर पूरा काम करना है, और यदि आपको इस slabs और इनका कारण पता करना है, तो comment कीजेगा, मैं आपको बता दूगा कि इससे यह work क्यों नहीं कर रहा है, और साथ ही यह होने वाला है Minecraft का last episode, तो यदि आपको Minecraft के और वीडियो चाहिए हो, तो इस वीडियो पर 20 कमेंट और अगल प्ले करने वाले हैं, तो जो कि आपको पसंद आए, तो बताईएगा, और यहाँ पर आप गेम प्ले सजेस्स कर सकते हो, हमें comment section में कौन सा गेम प्ले खेलना चाहिए, कौन सा आपको पसंद है, तो यह वीडियो कर रहे हैं, हम यहीं पर खतम यादि वीडियो पसंद आई ह तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मिलेंगे आप से यहीं मज़ेदार वीडियो में फिर कभी, तो चलिए, गुड़ बाइ